क्या शिल्पा दीपिका की तरह गोपी बहु बनेगी बिग बॉस 13 के विनर मिला एक बड़ा सबूत पॉपलर रियालिटी शो बिग बॉस 13 का ग्रैंड आगाज हो चुका है इस बार शो में टीवी आक्टर्स माहीका शर्मा देवो लीना भटचार जी रश्मी देशाई से ले सवाल है क्योंकि अभी तो घर में कंटेस्टेंट्स को आए महस तीन दिन ही हुए ऐसा में यह कहना बहुत मुश्किल होगा कि शो कौन जीत सकता है लेकिन इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी कंटेस्टेंट के बारें बताने जा रहे हैं जो इस बार शो की विनर बन सकती है जी हां वो कई और नहीं बलके टीवी की गोपी बहु देवो लीना भटेचार जी हैं अंगूरी भावी शिल्पाशिंदे और सिमर बहु दिपीका ककर की तरह इस बार गोपी बहु भी बिग बोस 13 की ट्रोफी अपने नाम कर सकती है और इससे जुड़ा एक बड़ा सबूत हम आपको बताने जा रहे हैं तो सुनिये वो सबूत है बिग बोस 13 का किचन जी हां हर बार शो में ऐसा माना जाता है कि जिसे किचन सम्हालना आता है वो शो में विनर्स के तोर पर सबसे मजबूत दावेदार माना जाता है पहले शिलपा शिंदे ने शो में बड़ी खुबसूरती से किचन सम्हाला और अंत में विनर्स भी बनी इसके बाद पिछले सीजन में डिपी का कक्कर के साथ भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला और ऐसा लगता है कि भी गोस 13 में भी या इतिहास दोहराया जाएगा क्योंकि गोपी बहु देवलीना तो पूरी तरह किचन पर कबजा करने के लिए तयार जी हाँ इंटरी के दोरान जहां एक तरफ अधिकतर कंटेस्टिन किचन सम्हालने को लेकर बचते हुए नजर आएं तो वहीं देवलीना ने सल्मान से बातचीत के दोरान बताया कि वह खाना बनाना काफी अच्छे से जानती और वह बहतर तरीके से किचन सम्हाल भी सकती यानि कि कोपी बहु ने इंटरी के साथ ही किचन सम्हालने की बड़ी दावेदारी पेश कर दी क्योंकि वो खाना बनाना बहुत अच्छे से तो जानती ही है साथ ही वो किचन भी काफी अच्छे से सम्हाल सकती है देवलीना की इन बातों से तो ऐसा लग रहा है कि वो बिग बॉल्स 30 में पूरी तयारी के साथ आई और वो शोल जीत कर ही जाएंगी वैसे भी शिल्पा और दिपिका की तरह देवलीना भी टीवी का फेमस जहरा है उनकी फैन फॉलोईंग काफी तगडी है ऐसे में देखने वाली बात होगी कि देवलीना किचन में रहकर अपने यूनिक पस्नालेटी से शिल्पा शिल्दे और दिपिका ककर की तरह शोक जीत पाती है या नहीं